Welcome to Mastermind Of Gk. स्वागत है दोस्तों आप लोग का Mastermind Of Gk में। आज हम लोग बिहार स्पेशल के पार्ट टू देखेंगे। पार्ट वन में सौ प्रश्न कल मैंने प्रोवाइड कराया था फ्रेंड्स, सौ प्रश्न तक। आज हम लोग एक सौ एक से लेकर करके दो सौ तक तक देखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा फ्रेंड्स, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। साढ़े आठ बजे लाइव क्लास आता हूँ फ्रेंड्स, तो रात में साढ़े आठ बजे आप लोग लाइव क्लास में जरूर जुड़िएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट देखते हैं। आज भी इसमें हम लोग टोटल सौ प्रश्न देखेंगे, जिसमें आपका बिहार से संबंधित प्रश्न उत्तर है फ्रेंड्स। बिहार का इतिहास हो गया, बिहार ज्योग्राफी हो गया, और टोटल जो भी प्रश्न है बिहार से संबंधित है। और ये आपका बिहार पुलिस फायरमैन के साथ साथ बिहार के में जो भी प्रतियोगिता परीक्षा होने वाला उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स। चलिए तो आज का पहला सवाल एक सौ एक नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से किस अखबार का प्रकाशन पटना से होता था। पहला का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Indian Nation का। आप लोग गेस करते चलिएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, इंडियन नेशन। निम्नलिखित में से किस अखबार का प्रकाशन पटना से होता था, तो इंडियन नेशन करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। सवाल नंबर एक सौ दो को देखें, जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया? जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था, तो बांकेपुर जेल में इनको भी भेजा गया था फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर ए दो सौ एक का राइट आंसर हो जाएगा बांकेपुर जेल। सवाल नंबर एक सौ तीन को देखें, रामचंद्र शर्मा किस गांव से थे? रामचंद्र शर्मा है जो किस गांव से थे, तो ये थे आपका अमहरा गांव से थे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर एक सौ चार को देखें, श्री नरसिंह नारायण क्या थे? श्री नरसिंह नारायण क्या थे, तो एक सौ चार का correct answer option number A Samajwadi थे। क्या थे? समाजवादी नेता थे। चलिए अगला सवाल को देखते हैं एक सौ पाँच का, जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से संबंधित थे? ये इंपॉर्टेंट है, ये बार बार एग्जाम में रिपीट होता है। तो देखिए समाजवादी पार्टी से संबंधित थे Jayaprakash Narayan. Option number C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर एक सौ छः का देखें, बिहार महान धार्मिक केंद्र है, तो कौन धर्म का धार्मिक केंद्र है सभी को पता होगा मेरे ख्याल से। तो एक सौ छः का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, जैन का भी था, बौद्ध धर्मालयों का था और सिखों के लिए, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहार जो महान धार्मिक केंद्र है तो सिख धर्म का भी था, जैन धर्म के और बौद्ध धर्म के लिए। चलिए एक सौ सात नंबर सवाल को देखिए, झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ? ये तो हमेशा याद रखिए फ्रेंड्स, कभी भी पूछा जा सकता है। एक सौ सात का right answer option number A पंद्रह नवंबर, डेट याद रखिएगा, पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को झारखंड बिहार से अलग प्रांत बना था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। एक सौ आठ नंबर सवाल को देखिए, लोकनायक लोकनायक के नाम से किनसे जाना जाता है? जयप्रकाश नारायण को लोकनायक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ नौ नंबर सवाल को देखें, ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? तो एक सौ नौ का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वैशाली में। अगला सवाल को देखते हैं, एक सौ दस नंबर, चीनी यात्री हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? एक सौ दस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी नालंदा विश्वविद्यालय में। 110 का right answer option number D हो जाएगा। 111 नंबर सवाल देखें, बिहार की पेंटिंग विधा कौन सी? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार ये पूछा जाता है। तो बिहार में जो पेंटिंग विधा प्रचलित है मधुबनी, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। 112 नंबर सवाल को देखिए, बिहार विधानसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? तो सवाल नंबर 112 का कितना राइट आंसर, ये भी देखिए आपका पूछा गया था बिहार पुलिस में। तो बिहार विधानसभा में वर्तमान में 243 सीटें हैं। लोकसभा में पूछा जाए तो कितना फ्रेंड्स आपका 40 सीटें हैं, ये भी याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बी 112 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर 113 को देखें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ सैंतीस के अधिवेशन इस शहर में हुआ था। उन्नीस सौ सैंतीस का अधिवेशन कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? तो एक सौ तेरह नंबर सवाल का right right answer option number B हुआ, फैजपुर में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ सैंतीस के अधिवेशन किस शहर में हुआ था? फैजपुर में हुआ था। चलिए सवाल नंबर 114 को देखिए। 114 नंबर सवाल है, बिहार में महात्मा गांधी के पूर्व सापेक्ष राष्ट्रीय सक्रियता की अनुपस्थिति इसके अभाव में देखी जा सकती है। 114 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर एकीकृत समुदाय हो जाएगा करेक्ट आंसर। सवाल नंबर 115 को देखिए। 115 नंबर सवाल है, सन उन्नीस सौ तीस में कांग्रेस का सविनय अवज्ञा आंदोलन इतना सफल हुआ कि निम्नलिखित शहरों में से एक में अंग्रेज राज के चिन्ह कई महीनों तक गायब से हो गए थे। कहाँ से? तो 115 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बरही से। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा बरही। सवाल नंबर 116 को देखें, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन इस वर्ष हुआ था। बिहार किसान प्रांतीय सभा का गठन कब हुआ था? 116 का करेक्ट आंसर होगा friends option number C मार्च उन्नीस सौ उनतीस में। बिहार प्रांतीय किसान सभा उन्नीस सौ उनतीस। एक सौ सोलह का correct answer option number C होगा। सवाल नंबर 117 को देखें कि स्वतंत्रता पूर्व बिहार में समाजवादी विचारधारा के प्रसार का श्रेय किसे जाता है? 117 नंबर सवाल का correct answer option number C कांग्रेसी कार्यकर्ताओं की क्रांतिकारियों को क्रा, क्रांतिकारिता को। 117 का correct answer option number C हो जाएगा। सवाल नंबर 118 को देखें, बिहार ब्रिटिश राज में बिहार के कृषक वर्गों को निम्नलिखित श्रेणी में रखा जा, जा सकता है। ये देखिए इंपॉर्टेंट सवाल है, किस श्रेणी में रखा जाता था? तो ये राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी त्रिमुखी वर्गीकरण के अंतर्गत रखा जाता था। ब्रिटिश राज में बिहार के कृषकों कृषक वर्गों को निम्नलिखित श्रेणी में रखा जा सकता है, तो त्रिमुखी वर्गीकरण। 118 का right answer option number C होगा। 119 नंबर सवाल को देखिए, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह कौन सा है? तो 119 नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा विशाख दत्त। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विशाख दत्त। चलिए अगला सवाल को देखते हैं, वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह कौन सा है? 120 का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स अर्थशास्त्र, चाणक्य का अर्थशास्त्र में बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 120 का correct answer option number B है। वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन के बारे में वर्णन उपलब्ध है तो अर्थशास्त्र 120 का correct answer option number B हो जाएगा। 121 नंबर सवाल को देखिए, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजित हुआ था? तो तृतीय कहाँ? पाटलिपुत्र में हुआ था ना। Right answer option number B होगा। और किसके? अशोक के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुआ था। चलिए अगला सवाल को लेते हैं। एक सौ बाईस नंबर सवाल आपका है, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? एक सौ बाईस का ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो उदयन ने इसका पाटलिपुत्र नगर को बसाया भी था, इसका right answer option number C हो जाएगा, उदयन। एक सौ बाईस का correct answer option number C हो जाएगा। चलिए सवाल, हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर एक सौ तेईस को देखें, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है। तो ये सवाल मैं कल भी आपका लाइव क्लास में बताया था, तो इसका जवाब आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन सी? ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे लिपि देखा जाए तो ब्राह्मी लिपि थी, लिपि याद रखिएगा। अशोक के शिलालेखों में कौन सा लिपि का प्रयोग हुआ था? ब्राह्मी लिपि का हुआ था। भाषा कौन सा था? एक सौ तेईस नंबर सवाल का कमेंट करके जवाब बताइएगा। एक सौ चौबीस नंबर, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? तो चंद्रगुप्त ने किया था फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी एक सौ चौबीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ पच्चीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे थे? तो आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार के, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह, निम्नलिखित में से कौन से समूह की नदियां गंगा अथवा उसकी सहायक नदियों में उत्तर की ओर से आकर मिलती है? तो उत्तर से होकर आकर मिलने वाले में हो जाएगा आपका गंडक, कमला और बागमती, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ सत्ताईस नंबर, बिहार में बांगर मिट्टी कहाँ मिलती है? बांगर मिट्टी किसे कहते हैं? तो पुरानी जलोढ़ को बांगर मिट्टी कहते हैं। ये आपका खास करके पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर क्षेत्र में मिलता है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर एक सौ अट्ठाईस को देखिए, यहाँ पर दिया हुआ है फ्रेंड्स, उद्योग दिया हुआ है और नगर दिया है, इसको सुमेलित करना है। तो देखिए कागज एवं लुगदी उद्योग कहाँ हो जाएगा? तो आपका ए सही है, डालमिया नगर में है। सिगरेट दिलवारपुर ये भी सही है, प्लाईवुड ये हाजीपुर सही है, जूट पूर्णिया, यानी इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। एक का ए का ए, बी का दो, सी का तीन और डी का चार, ठीक है। चलिए सवाल नंबर एक सौ उनतीस को देखिए। उनतीस नंबर सवाल, किस राज्य का अन्य देशों से भौगोलिक सीमाएं नहीं जुड़ी हुई, कौन सा राज्य का? तो आपका हरियाणा का नहीं जुड़ा हुआ है, बाकी पंजाब, राजस्थान और ये सभी का जुड़ा हुआ है। जैसे बिहार का नेपाल के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स, सभी को पता है। राजस्थान और पंजाब का है जो पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ है। चलिए एक सौ तीस नंबर सवाल को देखें, किस देश की सीमा बिहार राज्य से जुड़ती है? अभी मैंने बताया फ्रेंड्स, एक सौ तीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Right answer option number B, Nepal से जुड़ता है। अब एक सौ इकतीस नंबर सवाल को देखिए, भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में बिहार का क्रम क्या है? भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार में, सॉरी, भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में बिहार का क्रम कौन सा है फ्रेंड्स? तो पहले बारहवां था, ठीक है फ्रेंड्स, अभी कितना हो गया? तेरहवां। जब तेलंगाना राज्य बना फ्रेंड्स तो, तो तेलंगाना राज्य है जो बारहवां स्थान पे चला गया है और बिहार है जो क्या हो जाएगा है तेरहवां स्थान पे आ गया है, ठीक है। तो इसमें देखिए पुराना वाला ही दिया हुआ है, तो याद रखिएगा केमा तेरहवां स्थान पे आ गया है। एक सौ बत्तीस नंबर सवाल को देखें, बिहार में राजगीर के गिद्धकूट पर्वत पर रज्जू मार्ग का निर्माण किया गया था। ये आपका राजगीर में रज्जू मार्ग क्या किया गया था? एक सौ बत्तीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में ही किया गया था, ठीक है। एक सौ बत्तीस का right answer option number B हो जाएगा। एक सौ तैंतीस नंबर सवाल को देखिए, महात्मा बुद्ध का महापर महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था, यानी कि इनका मृत्यु कहाँ हुआ था? कुशीनगर में। एक सौ तैंतीस का right answer option number C हो जाएगा। एक सौ चौंतीस नंबर सवाल, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्मचक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? सारनाथ में दिया था। एक सौ चौंतीस का right answer option number B होगा। फटाफट रिवीजन करते चले फ्रेंड्स। मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो ये देखिए सवाल बार बार रिपीट होता है फ्रेंड्स, तो ये आपका गिरिब्रिज यानी कि राजगिरी थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नंदवंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश का शासन किया था? तो नंदवंश जो घनानंद समाप्त कर करके कौन मौर्य वंश आया था ना, एक सौ छत्तीस का right answer option number A हो जाएगा। नंदवंश के बाद आपका मौर्य वंश आया था। एक सौ सैंतीस नंबर सवाल को देखिए, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस का जो राइट आंसर तक्षशिला, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तो तक्षशिला था। एक सौ अड़तीस नंबर सवाल को देखिए, इसमें भी आपका प्राकृतिक आपदाओं को सूची दो में प्रदेशों से संबंधित करना है। तो चलिए देखिए यहाँ पर मिला लें। सवाल नंबर कितना है? एक सौ अड़तीस है। एक सौ अड़तीस का जो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स देख लेते हैं। एक सौ अड़तीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, एक का तीन यानी बाढ़ है। तो एक बाढ़ कहाँ आता है फ्रेंड्स? तो आपका आ, एक का तीन है ना, यानी कि उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मैदान में। फिर आपका आ गया बी में भूकंप है, तो भूकंप कहाँ आता है? तो भूकंप आता है आपका दो का हो जाएगा एक हो जाएगा, यानी कि आपका हिमालय का गिरा गिरिपाद में। उसके बाद सूखा, सूखा कहाँ पड़ता है? तो सी का हो जाएगा आपका चार, यानी मध्य पूर्वी भारत में सूखा पड़ता है। उसके बाद बच गया आपका कौन सा फ्रेंड्स? चक्रवात। तो चक्रवात कहाँ आता है? तो आपका दो हो जाएगा झारखंड तथा उत्तरी उड़ीसा में। उड़ीसा में देखिए अक्सर चक्रवात देखने को मिलता है। इस तरह से राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक का हो जाएगा तीन, ठीक है, एक का कितना तीन हो जाएगा, यानी बाढ़ हो जाएगा उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मैदान में। उसके बाद में हो गया भूकंप, तो भूकंप मुख्य रूप से कहाँ आता है फ्रेंड्स? तो आपका हिमालय के गिरिपाद में। उसके बाद में आपका उसके बाद में हो गया फ्रेंड्स आपका सूखा, तो सूखा कहाँ आता है? तो आपका मध्य पूर्व, सूखा हो गया आपका मध्य पूर्वी भारत में। बच गया आपका चक्रवात, तो चक्रवात कहाँ पड़ता है? तो झारखंड तथा उड़ीसा में। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। एक सौ उनचालीस। हाँ फिर से सवाल नंबर एक सौ उनचालीस को देखिए क्या है। एक सौ उनचालीस में सूची वन में है कृषि जलवायु क्षेत्र को सूची दो बिहार के प्रतिशत क्षेत्रफल से सहसंबंधित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनिए। ठीक है, तो क्या उत्तर तथा उत्तरी पूर्व, ठीक है, सूची दो में बिहार का प्रतिशत क्षेत्रफल है, तो इसका जो देखिए राइट राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका जो राइट है एक सौ उनचालीस का right answer option number B होगा, यानी एक दो तीन चार सुमेलित है, यानी कि उत्तर तथा उत्तरी पूर्व का हो जाएगा उनतीस पॉइंट एट सेवन प्रतिशत, दक्षिण बिहार का मैदान हो जाएगा आपका कितना तेईस पॉइंट इकहत्तर प्रतिशत, छोटा नागपुर का पठार होगा छब्बीस पॉइंट चौदह प्रतिशत, उसके बाद में छोटा नागपुर की पहाड़ियाँ कितना बीस पॉइंट एट प्रतिशत, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी एक दो तीन चार सुमेलित है। चलिए सवाल नंबर 140 को देखिए। 140 नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से कौन से समूह की नदियां बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच की सीमा रेखा बनाती है?
140 का correct answer option number C होगा, कर्मनाशा, गंडक और घाघरा। 140 का right answer option number C हो जाएगा। क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी समूह की नदियां जो बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा रेखा बनाती है? तो कर्मनाशा, गंडक और घाघरा। ऑप्शन नंबर सी 140 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर 141 को देखिए, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? 141 का राइट आंसर होगा friends option number A Swami Sahajanand Saraswati. ये प्रश्न बार बार रिपीट होता है, इसे भी याद रखिएगा। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने? स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किया था। 142 नंबर सवाल को देखिए, 1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? तो सवाल नंबर 142 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number C, major Barrow को हराया था। किसे? मेजर बारो का। चलिए अट्ठा एक सौ तिरपन, एक सौ तैंतालीस नंबर सवाल, बिहार में अठारह सौ सत्तावन क्रांति के नेता बाबू कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ था? 143 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 20 जून अठारह सौ अंठावन ईस्वी को आपका कुंवर सिंह की मृत्यु हुई थी। चलिए 143 का right answer option number D. 144 number सवाल को देखिए फ्रेंड्स, 144 नंबर सवाल है, बिहार के उस क्रांतिकारी का नाम बताइए जिसने सितंबर 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक में भाग लिया था। 144 का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका फणींद्र नाथ घोष ने भाग लिया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर 144 का फणींद्र नाथ घोष। 145 नंबर सवाल आपका, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, ये आपका गया में हुआ था। 145 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 145 नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका सी। सन 1922 में आपको गया में हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अधिवेशन हुआ था और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो सी आर दास ने किया था। किसने? सी आर दास ने, चितरंजन दास ने किया था फ्रेंड्स, जिसे अब हम लोग देशबंधु के नाम से भी आते हैं। तो सी आर दास की अध्यक्षता में 1922 ईस्वी में गया में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसकी अध्यक्षता में फ्रेंड्स, और ये भी याद रखिएगा गया में हुआ था और किसकी अध्यक्षता, तो सी आर दास की अध्यक्षता में। चलिए सवाल नंबर 146 को देखिए, नव नालंदा महाविहार किसने, किसके लिए विख्यात है? नव नालंदा महाविहार किसके लिए विख्यात है? 146 का correct answer option number D होगा संग्रहालय के लिए। एक नंबर सवाल ये भी इंपॉर्टेंट है, बोधगया में बोधि वृक्ष अपने वंश की कौन सी पीढ़ी के है? तो ये पंचम पीढ़ी की है, ठीक है। सवाल नंबर एक का right answer option number C होगा, पंचम पीढ़ी क्या है, ये भी पूछा जाता है, याद रखिए। 148 नंबर सवाल को देखते हैं। 148 नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? 148 का राइट आंसर होगा लिच्छवी में, ठीक है। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? लिच्छवी के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी 148 का राइट आंसर हो जाएगा। एक नंबर सवाल को देखिए, पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? ये भी देखिए बार बार रिपीट होता है, मैं बताता हूँ, उदयन है फ्रेंड्स, पहले भी बता चुका हूँ। पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन है? तो उदयन है। अगला है फ्रेंड्स, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसे नियुक्त किया था? 150 नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मलिक जानी को। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसको नियुक्त किया था? तो मलिक जानी को नियुक्त किया था। एक सौ इक्यावन नंबर सवाल को देखते हैं, अकबर ने बंगाल तथा बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया था, कब मिलाया था? इक्यावन का राइट आंसर हो जाएगा, एक सौ इक्यावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। अगला सवाल लेते हैं, सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान की थी, कब की थी? एक सौ बावन का राइट आंसर होगा बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। अगला सवाल लेते हैं, जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? एक सौ तिरपन का right answer option number एक कुंवर सिंह। ये क्वेश्चन किसी ने घुमा करके ही पूछा जाता है फ्रेंड्स, कुंवर सिंह ने किया था। एक सौ चौवन को देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बिहार के नेता कौन थे? एक सौ चौवन का राइट आंसर है आपका कुंवर सिंह। अगला सवाल को लेते हैं, बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण क्या था? एक सौ पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरागत अधिकार को स्वेच्छा से हस्तांतरित करने का अधिकार के लिए। एक सौ पचपन का right answer option number B हो जाएगा। एक सौ छप्पन नंबर सवाल को देखिए, बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? ये भी बार बार रिपीट होता है, जयप्रकाश नारायण इसके संस्थापक थे फ्रेंड्स। जय बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? जयप्रकाश नारायण। अगला सवाल कर लेते हैं फ्रेंड्स, गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ से प्रारंभ किया था? तो उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण से किया था। एक सौ संतावन का right answer option number D हो जाएगा। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया था? ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। एक सौ अंठावन का राइट आंसर होगा उन्नीस सौ आठ ईस्वी में। अगला सवाल को देखिए, प्रभावती देव की किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे? प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम संग्राम सेनानी थी? उनसठ, एक सौ उनसठ का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भागलपुर के। अगला सवाल 160 नंबर सवाल को देखते हैं, 1942 के आंदोलन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में कैद कर रखा गया था? तो इनका कहाँ रखा गया था? बांकीपुर जेल में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चंपारण नील आंदोलन का राष्ट्रीय नेता कौन थे? एक सौ इकसठ नंबर सवाल का जो राइट आंसर होगा महात्मा गांधी। एक सौ बासठ नंबर सवाल के बिहार में राजेंद्र सेतु का निर्माण कब हुआ था? एक सौ बासठ का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ साठ में। बिहार में राजेंद्र सेतु का निर्माण कब हुआ था? तो ऑप्शन नंबर ए एक सौ बासठ का right answer option number A हो जाएगा। एक सौ तिरसठ नंबर सवाल को देखिए, बिहार एवं उत्तर प्रदेश राज्यों की संयुक्त सिंचाई परियोजना कौन सा है? एक सौ तिरसठ का राइट आंसर गंडक परियोजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए गंडक परियोजना है, इसमें आपको उत्तर प्रदेश और बिहार दोनों को संयुक्त रूप से सिंचाई होते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल को देखते हैं, रेलवे का जोन मुख्यालय हाजीपुर स्थित है, ये भी आपका बिहार पुलिस में पूछा गया था।
तो बिहार में उस तरह से पूछा गया था, ठीक है फ्रेंड्स। तो कहाँ है आपका? बिहार में। रेलवे का जोन मुख्यालय हाजीपुर कहाँ स्थित है? तो आपका बिहार में है। एक सौ चौंसठ का right answer option number D हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर एक सौ पैंसठ को देखिए। एक सौ पैंसठ है, बिहार के इतिहास में पहली बार राज्य का आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया गया। बिहार के इतिहास में पहली बार राज्य का आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत कब किया गया था? एक सौ पैंसठ नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा option number C, Sushil Modi के द्वारा किया गया था। बिहार के इतिहास में पहली बार राज्य का आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किसके द्वारा किया गया था? तो आपका सुशील मोदी के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी एक सौ पैंसठ का करेक्ट आंसर होगा। एक सौ छियासठ नंबर सवाल को देखिए, ये निम्नलिखित में से कौन सी नृत्य शैली मुख्यतः बिहार से जुड़ी हुई है? बिहार से जुड़ी हुई कौन सा होगा फ्रेंड्स? एक सौ छियासठ का राइट आंसर होगा लगई, ठीक है। गरबा तो गुजरात का हो गया, तमाशा महाराष्ट्र का हो गया, ठीक है। लघु लगुई है जो आपका बिहार से जुड़ा हुआ है। एक सौ छियासठ का राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक सौ सड़सठ नंबर सवाल को देखिए, चंद्रगुप्त बसदी मंदिर स्थित है, कहाँ स्थित है? एक सौ सड़सठ का correct answer option number A Shravanabelagola में है। एक सौ सड़सठ का right answer option number A हो जाएगा। एक सौ अड़सठ, एक प्रशासनिक इकाई के रूप में बिहार का बंगाल में विलय कब किया गया था? प्रशासनिक इकाई के रूप में कराना, तो एक सौ अड़सठ का right answer option number B हो जाएगा, ठीक है। प्रशासनिक उन्नीस सौ ग्यारह में कर दिया गया था। एक सौ अड़सठ का राइट आंसर ऑप्शन बी। एक सौ उनहत्तर नंबर सवाल के भारत के राष्ट्रपति का नाम बताइए जो बिहार में पैदा हुए थे, <clears throat> तो कौन होंगे फ्रेंड्स? एक सौ उनहत्तर का, एक सौ उनहत्तर का doctor Rajendra Prasad option number A. अगला सवाल को देखते हैं, सत्रह सौ संतावन में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? एक सौ सत्तर नंबर सवाल का राइट आंसर होगा सिद्धू और कान्हू ने। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? सिद्धू और कान्हू ने। ऑप्शन नंबर एक सौ सत्तर का राइट आंसर होगा। एक सौ इकहत्तर नंबर सवाल को देखिए, मौर्यकालीन हीनयान गुफाएं स्थित कहाँ है? एक सौ इकहत्तर का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, राजगिरी पहाड़ी पर। एक सौ बहत्तर नंबर सवाल को देखिए, बिहार में चंपारण सत्याग्रह के लिए महात्मा गांधी को किसने आमंत्रित किया था? ये भी देखिए बार बार मैं आप लोग को बताता हूँ, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। तो राजकुमार शुक्ल वहाँ के किसान थे जिन्होंने इनको आमंत्रण किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए एक सौ तिहत्तर नंबर सवाल, बिहार में रोहतास के किले का निर्माण किसने करवाया था? रोहतास के किले का निर्माण किसने करवाया था? एक सौ तिहत्तर का right answer option number C Sher Shah ने करवाया था। एक सौ चौहत्तर नंबर, निम्न में से कौन पटना के पुराने नाम से संबंधित नहीं है? यानी पटना का पुराना नाम कौन है इनमें से नहीं है फ्रेंड्स? तो एक सौ चौहत्तर का राइट आंसर क्या होगा? पुष्पर तो है पटना का, कुसुमपुर भी कहा जाता था, अजीमाबाद भी, खासपुर है जो पटना का प्राचीन नाम से संबंधित नहीं है। ऑप्शन नंबर डी एक सौ चौहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी ये तीनों याद रखें, पटना को कुसुमपुर भी कहा जाता था, पुष्प पुष्पपुर भी और अजीमाबाद भी कहा जाता था। एक सौ पचहत्तर नंबर सवाल को देखिए, बिहार एकमात्र उत्पादक है, किसका है? एक सौ पचहत्तर का राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो एक सौ पचहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पायराइट का। चलिए एक सौ छिहत्तर नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से बिहार का कौन सा जिला न्यूनतम जनसंख्या घनत्व रखता है? न्यूनतम जनसंख्या घनत्व कहाँ है फ्रेंड्स? एक सौ छिहत्तर का, तो एक सौ छिहत्तर का हो जाएगा क्या?
सबसे न्यूनतम जनसंख्या घनत्व कहाँ रखा गया है? तो देखिए ऑप्शन के हिसाब से जो दिया हुआ है फ्रेंड्स आपका भभुआ हो जाएगा, ठीक है। एक सौ छिहत्तर का right answer option number D हो जाएगा, जो ऑप्शन में दिया हुआ है उस हिसाब से न्यूनतम जनसंख्या घनत्व कहाँ हो जाएगा? भभुआ में हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर एक सौ सतहत्तर को देखें, बिहार में सवाना वनस्पति पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? एक सौ सतहत्तर का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी पश्चिमी चंपारण में। बरौनी तेल शोधन कारखाना स्थापित हुआ था, कब हुआ था? एक सौ अठहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। ये देखिए बरौनी तेल शोधक है जो सबसे पुराना है बिहार का फ्रेंड्स, याद रखिएगा पूछा जाता है बिहार का सबसे पुराना तेल शोधक कारखाना बरौनी में है जो उन्नीस सौ चौंसठ में स्थापित किया गया था। एक सौ उनासी नंबर सवाल, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? Doctor Rajendra Prasad, option number बीस का करेक्ट आंसर होगा। एक सौ अस्सी नंबर सवाल, बिहार में कौन सी नदी बहती है? बिहार में कौन सा नदी बहती है? तो बिहार में तो बिहार में कौन सी नदी बहती है सभी को पता है फ्रेंड्स, गंगा नदी बहती है ना। एक सौ अस्सी का right answer option number A हो जाएगा। बिहार के प्राचीन विश्वविद्यालय है, बिहार का अगर सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय देखा जाए तो एक सौ इक्यासी का क्या हो जाएगा? नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय जिसको निर्माण किसने किया था? कुमार गुप्त ने, और इसका विनाश किसने किया था फ्रेंड्स? तो आपका बख्तियार खिलजी ने। एक सौ बिरासी नंबर का उत्तर बिहार विख्यात है किसके लिए? एक सौ बिरासी का right answer option number C का बाढ़ग्रस्त के लिए फ्रेंड्स। उत्तर बिहार में हर एक साल बाढ़ आता है और बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को कहा जाता है। हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर एक सौ तिरासी के देखिए, सवाल नंबर एक सौ तिरासी आपका क्या कर रहा है? सूची एक बिहार के शहर के साथ सूची दो को ऐतिहासिक स्थल, एक साइड में आपका शहर है फ्रेंड्स और दूसरे साइड में क्या है आपका ऐतिहासिक स्थल, इसे सुमेलित करना है। तो देख लेते हैं यहाँ पर से, तो देखिए यहाँ पर है आपका ए महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने स्वाधीनता आंदोलन शुरू किया था, तो कहाँ से किया था? तो आपका मोतिहारी से हो जाएगा, ठीक है। उसमें टाटा स्टील प्लांट कहाँ है आपका? तो जमशेदपुर, यानी बी का हो जाएगा चार हो जाएगा। बिहार यूनिवर्सिटी कहाँ है आपका? मुजफ्फरपुर में। अब बिहार की राजधानी कहाँ है? पटना, यानी सवाल नंबर एक सौ तिरासी का right answer option number A हो जाएगा, ठीक है। एक का ए, बी का चार, सी का दो और डी का तीन हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से था, सिंपल है फ्रेंड्स। चलिए एक सौ चौरासी नंबर सवाल को देखते हैं, गया षड्यंत्र केस किस वर्ष हुआ था? एक सौ चौरासी का राइट आंसर ऑप्शन नंबर जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस में हुआ था। सवाल नंबर एक सौ पचासी को देखिए, एक सौ पचासी नंबर सवाल आपका है कि छः नवंबर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को हजारीबाग जेल से भाग निकलने वाले केवल तीन राष्ट्रीय नेताओं का नाम बताएं। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। एक सौ पचासी का correct answer option number A है फ्रेंड्स आपका योगेंद्र शुक्ल, जयप्रकाश नारायण और गुलाबी सोनार, यही तीनों थे जो आपका छः नवंबर उन्नीस सौ बयालीस को हजारीबाग जेल से भाग निकलने वाले थे, ठीक है। योगेंद्र शुक्ल, जयप्रकाश नारायण, गुलाबी सोनार। एक सौ पचासी का right answer option number A हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर एक सौ छियासी को देखिए, सवाल नंबर एक सौ छियासी के देखिए, उन्नीस सौ तीस में पटना स्वदेशी लीग की अध्यक्षता किसने की थी? एक सौ छियासी का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। एक सौ छियासी का right answer option number A हो जाएगा, सर अली इमाम। 1930 में पटना स्वदेशी लीग की अध्यक्षता किसने की थी? तो एक सौ छियासी का correct answer option number A हो जाएगा। एक सौ सतासी नंबर सवाल को देखिए, उन्नीस सौ तेरह में अनुशीलन समिति की एक शाखा किसने स्थापित की थी? एक सौ सतासी का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी सचिंद्र नाथ सान्याल ने। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, अनुशीलन समिति की एक शाखा किसने स्थापित की थी? Option number B Sachindranath Sanyal ने। चलिए सवाल नंबर एक सौ अट्ठासी को देखिए, उन्नीस सौ बयालीस तैंतालीस की क्रांति के संदर्भ में ग्यारह अगस्त का सचिवालय गोलीकांड बिहार में कहाँ हुआ था? एक सौ अट्ठासी का correct answer option number C Patna में हुआ था। एक सौ नवासी नंबर सवाल, अप्रैल उन्नीस सौ आठ में मुजफ्फरपुर बम कांड के प्रमुख अभियुक्त कौन थे? ये भी सवाल बार बार रिपीट होता है, जिसका right answer option number B Prafulla Chaki एवं खुदीराम बोस, इसका करेक्ट आंसर होगा एक सौ नवासी का। एक सौ नब्बे नंबर सवाल को देखिए, गुप्त सम्राट जिसने हूनों को पराजित किया था किसने? तो स्कंद गुप्त, इसका राइट आंसर होगा। ये भी सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, हूनों को किसने पर, पर, पर किया था फ्रेंड्स आपका पराजित किया था? तो स्कंद गुप्त ने किया था, एक सौ नब्बे का सी। अगला सवाल, अजात शत्रु के वंश का नाम क्या था? अजात शत्रु का तो हर्यक वंश था ना, बिंबिसार का बेटा था। एक सौ इक्यानवे का right answer option number Haryanka वंश के संस्थापक था आपका बिंबिसार, उसी का बेटा अजात शत्रु था जिसने अपने पिता को हत्या कर गद्दी को हासिल किया था। अजात शत्रु को कुनिक भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल को लेते हैं, मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? ये भी अभी भी हमने देखा था, तो आपका राजगिरी यानी गिरिविज था। अगला सवाल को लेते हैं, बिहार में आकाशवाणी से किन भाषाओं में प्रसारण होता है? ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। एक सौ तिरानवे का right answer option number B होगा, हिंदी, अंग्रेजी, भोजपुरी और मैथिली में होता है। एक सौ तिरानवे का right answer option number B हो जाएगा। सवाल नंबर एक सौ चौरानवे को देखिए, बिहार से द टाइम्स ऑफ इंडिया का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ था? एक सौ चौरानवे का correct answer option number C हो जाएगा, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुआ था। बिहार से द टाइम्स ऑफ इंडिया का प्रकाशन कब शुरू हुआ था? तो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ पचास पंचानवे नंबर सवाल, किसके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ? एक सौ पंचानवे का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number B Shri Deepnarayan Singh के द्वारा। किसके प्रयत्नों से किसके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ? तो सवाल नंबर एक सौ पंचानवे का right answer option number B Shri Deepa Narayan Singh का हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और ये हमने देखा भी अपने कि बिहार से द टाइम्स ऑफ इंडिया का प्रकाशन की कब प्रारंभ किया गया था, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी याद रखिएगा। इसका उन्नीस सौ छियासी से हुआ था एक सौ चौरानवे का फ्रेंड्स। और आपका एक सौ पंचानवे नंबर सवाल का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो option number B Shri Deep Narayan Singh. चलिए सवाल नंबर एक सौ छियानवे को देखिए, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक थे कौन थे? एक सौ छियानवे का correct answer option number D हो जाएगा, बाबू महेश्वर प्रसाद थे जो बिहारी के संपादक थे। प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन थे? तो एक सौ छियानवे का correct answer option number D Babu Maheshwar Prasad. चलिए एक सौ संतानवे नंबर सवाल को देखिए, राजकुमार शुक्ल किस गांव के निवासी थे? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स?
एक सौ संतानवे का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स मुरली भरहवा के निवासी थे राजकुमार शुक्ल, जो आपका महात्मा गांधी को इन्होंने आमंत्रित किया था फ्रेंड्स, जहाँ से महात्मा गांधी ने प्रथम सत्याग्रह को शुरू किया गया था। तो इनका कहाँ के थे? तो मुरली भरहवा, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। राजकुमार शुक्ल एक किसान थे। अगला सवाल को देखते हैं एक सौ अंठानवे नंबर सवाल को कि श्री निवारण चंद्र दास गुप्ता थे, कौन थे? एक सौ अंठानवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये क्या थे? पुरुलिया से थे। श्री निवारण श्री निवारण चंद्र दास गुप्ता कहाँ से थे? तो पुरुलिया से। चलिए अगला सवाल एक सौ निन्यानवे नंबर सवाल को देखते हैं। लॉर्ड सिन्हो लॉर्ड सिन्हा ने उन्नीस सौ इक्कीस में कहाँ के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था? निन्यानवे का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए, बिहार और उड़ीसा से। चलिए इस वीडियो का लास्ट सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। इसका देखिए लास्ट सवाल ऑप्शन इसमें फ्रेंड्स नहीं हो पाया है, ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देख लेंगे फ्रेंड्स आपका। तो लास्ट सवाल आपका यही हो गया, लॉर्ड सिन्हा ने उन्नीस सौ इक्कीस में कहाँ के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था? राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा बिहार उड़ीसा, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे दो सौ सवाल नंबर दो सौ से देखेंगे कितना, तो दो सौ तीन सौ बीस तक देखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, यानी एक सौ बीस प्रश्न और देखेंगे। तो ये सभी तो बिहार से संबंधित प्रश्न था फ्रेंड्स, तो इसका मैं रिवीजन करवा दिया, हो सकता है इससे कुछ प्रश्न आपका बिहार पुलिस फायरमैन में पूछा जाए, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।